हिंदू लॉ के पहले वीडियो से लेके आज तक के हर एक वीडियो में मैं बार-बार लगातार हर बार एक ही चीज़ चिल्लाते आ रहा हूँ, एक ही चीज़ आपको बताते आ रहा हूँ कि हर एक सनातनी व्यक्ति के जीवन में, हर एक हिंदू व्यक्ति के जीवन में विवाह का, शादी का, मैरिज का एक अलग ही महत्वपूर्ण स्थान है, एक अलग ही इम्पोर्टेंस प्लेस है, इम्पॉर्टेंट इनकी बहुत ज़्यादा है। तो भैया अगर आपने अपनी शादी कर ली है तो ये बहुत ही अच्छी बात है, एंजॉय करिए। और अगर आपने शादी नहीं की है तो इसकी तैयारी कर दीजिए, क्योंकि अगर आपको अपना जीवन निर्वाह अच्छे तरीके से करना है तो आपको शादी करना हिंदू विधि के अनुसार, मेरे अनुसार नहीं, मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हिंदू विधि व्यवस्था, हिंदू शास्त्र कहते हैं कि विवाह करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अब एक वैवाहिक व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव आते रहते हैं, जैसे हमेशा एक ही सा टाइम नहीं रहता कि हाँ यार सुख ही आता रहे, आदमी सुखी रहे, दिन भर हंसता खेलता एकदम टहले घूमे, पिकनिक करे, मौज करे, पार्टी करे, मूवी करे, ऐसा कभी नहीं होता। उनके जीवन में कभी-कभी ऐसे डाउन्स भी आते हैं, ऐसी कंडीशंस भी आती हैं जहाँ पे पति और पत्नी के बीच में धत तेरी, तू तू मैं मैं या लताड़े हो जाती हैं किसी ना किसी बात को लेके। और ये बातें कभी-कभी इतनी बढ़ जाती हैं कि दोनों लोग अपनी ईगो पे ले लेते हैं कि अरे भाई अब तो इनके साथ नहीं रहना, अब हम अलग रह लेंगे, हम इंडिपेंडेंटली, अ, रह लेंगे, हमें इनके साथ अपना कोई संबंध नहीं रखना, छोड़ा छोड़ी पे एकदम आ जाते हैं भयंकर रूप से। तो अब चूंकि हिंदू विधि के अनुसार, हिंदू शास्त्र के अनुसार एक व्यक्ति का जो विवाह होता है, पति और पत्नी का जो विवाह होता है, वो एक, दो या तीन जन्म के लिए नहीं होता, ये सात जन्म के लिए होता है, जहाँ पे अपने सारे जो, अ, देवता होते हैं, देवी देवता, जो भी इष्ट देव होते हैं, ग्राम देवता, कुल देवता, सबको बुला के, पांचों तत्वों को बुला के उनको साक्षी बनाकर शादी किया जाता है। तो अगर आपने भैया इतने लोगों को न्योत कर शादी करी है, इतने लोगों को अपना साक्षी बनाया है, अपना गवाह बनाया है, तो आप अपना ये शादी इतनी ईजिली तो नहीं तोड़ सकते कि हाँ छोटी सी तू तू मैं मैं धत्तेरी या लताड़ों पे, मतलब आप अलग हम अलग, ऐसा ऐसा हो ही नहीं सकता। तो हिंदू विधि के अनुसार एक ऐसी व्यवस्था की गई है कि अगर आप दोनों ही कपल्स में, दोनों ही लोगों में, पति या पत्नी में कोई बात हो गई है, कुछ अनबन हो गई है, कुछ बिगड़ गया है, तो आप सीधे डाइवोर्स नहीं लेंगे। डाइवोर्स लेने की जगह आपको थोड़ा सा टाइम दिया जाता है, एक तरह की एक ऐसी व्यवस्था कर दी जाती है ताकि आप समझ लें, कुछ समय अकेले गुजार कर ये समझ लें कि अगर आप अकेले रहने में कैपेबल हैं या फिर आप किसी अन्य व्यक्ति के साथ अपना जीवन आगे बढ़ाना चाहते हैं, इस व्यक्ति के साथ अपना जीवन नहीं काट सकते। तो ये व्यवस्था हिंदू विधि विवाह के अंतर्गत दी गई है, जिसको judicialseparation या फिर इनको ऐसा कहा जाए कि न्यायिक अलगाव के नाम से जाना जाता है, जहाँ पर पति और पत्नी को थोड़ा सा टाइम दे दिया जाता है कि आप अलग-अलग रह के देख लो, अगर आप अकेले सर्वाइव कर पा रहे हो, अगर आपको लग रहा है कि हाँ भैया आप अकेले ज़िंदगी काट देंगे तो ठीक है।
और अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप वापस से आके अपना जो वैवाहिक जीवन है फिर से पुनः आरंभ कर सकते हैं, इसमें कोर्ट हस्तक्षेप नहीं करे। लेकिन अगर कुछ समय अलग-अलग रहने के बाद आपको लग रहा है कि आप लोग अलग रह सकते हैं, आप या फिर किसी अन्य व्यक्ति के साथ शादी करना चाहते हैं, इस व्यक्ति के साथ भैया जीवन नहीं कर सकता, ज़िंदगी बर्बाद हो गया, मेरे हस्बैंड मुझको प्यार नहीं करते, ऐसा कुछ करके हो जा रहा है, तो आप इस बेस पर डाइवोर्स ले सकते हैं। यानी कि हिंदू विधि के अंतर्गत सीधे डाइवोर्स की व्यवस्था नहीं की गई है, कोर्ट आपको कुछ थोड़ा सा टाइम देता है। इसी टाइम को judicialseparation का टाइम या न्यायिक अलगाव का टाइम कहा जाता है। और आज के इसी वीडियो में हम इसी न्यायिक अलगाव के बारे में एक एक माइनर मेजर सभी चीज़ों के बारे में बहुत ही विस्तृत विस्तार पूर्वक तरीके से चर्चा करने वाले हैं। इसलिए अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आगे देखना चाहते हैं, आपको ये टॉपिक जानना है, तो फ़ोन को कहीं टिका दीजिए, हेडफोन को कहीं लगा दीजिए और कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, क्योंकि जितने भी पॉइंट्स मैं बताता जा रहा हूँ जो लिखकर आएंगे स्क्रीन पर आपके, इनको अगर आप नोट डाउन कर लेंगे तो ये आपके एक तरह से नोट्स बनते जाएंगे और आपको रिविजन करने में बहुत ही आसानी होगी। तो judicialseparation के इस वीडियो को बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आराम से प्रारंभ करते हैं। आपको बता दें कि एक हिंदू पति पत्नी के बीच में अलगाव की स्थिति जो होती है मैं वो मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट या वैवाहिक एक तरह से किसी मतभेद की वजह से होती है। और इन मतभेदों के बारे में कुछ व्यवस्थाएं मैट्रिमोनियल रेमेडीज़ या वैवाहिक उपचार भी हिंदू विधि के अंतर्गत दिए गए हैं। तो इससे पूर्व हम judicialseparation के इस टॉपिक पर आगे बढ़े, हम दोनों ही पॉइंट्स के बारे में बहुत ही ब्रीफ, बहुत ही संक्षिप्त फॉर्म में जान लेते हैं। मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स वो डिस्प्यूट होते हैं जिनकी वजह से पति और पत्नी के बीच में दरार आती है, उनके बीच में कोई टूट फूट, कोई भंग आता है, मतलब एकदम से कुछ ऐसी कंडीशन स्थिति हो जाती है कि हाँ यार अब इनके साथ रहना अब गंवारा नहीं हो रहा है। तो ऐसी चीज़ों को मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट या यूँ कहें कि वैवाहिक मतभेद कहते हैं या वैवाहिक किसी तरह का झगड़ा वगड़ा कह सकते हैं। तो इनमें सबसे पहले पॉइंट जो मेजर कॉज होता है उसे कहते हैं इनफेडिलिटी। इनफेडिलिटी जिसको हिंदी में विश्वासघात या दूसरे शब्दों में बेवफाई कहते हैं।
वफा ना रास आई तुझे ओ हर जाई।
बिल्कुल सही पकड़े हैं, यही वाली चीज़। तो ऐसी कंडीशन में जब कोई व्यक्ति, जब कोई कपल अपने दूसरे पार्टनर के साथ, एक पति पत्नी के साथ या पत्नी पति के साथ बेवफाई कर रहा होता है, तो भाई उनके साथ रहना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट हो जाते हैं। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स में आते हैं डोमेस्टिक वायलेंस। डोमेस्टिक वायलेंस का मतलब बहुत ही सरसरी तौर पे अगर देखा जाए तो ये वो वायलेंस होते हैं जो कि एक घरेलू मामले में पति पत्नी के ऊपर कभी बातों से आगे बढ़कर लात घूंसों पे जब आ जाते हैं तो ऐसी डिस्प्यूट्स को डोमेस्टिक वायलेंस कहा जाता है, ऐसी कंडीशन को डोमेस्टिक वायलेंस कहा जाता है। तीसरे पॉइंट के अंतर्गत आता है फाइनेंशियल कंट्रोल। फाइनेंशियल कंट्रोल का मतलब ये हुआ कि भाई पैसा किसके हाथ से जा रहा है, कौन कमा रहा है, किसके हाथ में जा रहा है, कौन ज़्यादा शॉपिंग कर रहा है, कौन गिफ्ट ज़्यादा दे रहा है, कौन क्लब ज़्यादा जा रहा है, कौन मूवी सिनेमा ज़्यादा जा रहा है, कौन महंगे महंगे आईफोन खरीद के, महंगे महंगे गैजेट्स खरीद के ज़्यादा खर्चा कर रहा है। तो इन सभी बातों पर भी जो झगड़े होते हैं वो फाइनेंशियल कंट्रोल की कैटेगरी में आते हैं। और सबसे लास्ट पॉइंट जो होता है मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट का, वो होता है lack of commitment. Lack of commitment का मतलब ये होता है कि हाँ भैया, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। मतलब आपने सात फेरों के टाइम पे जो वो सप्तपदी लिया था, वचन दिए थे, अगर उनको नहीं निभा रहे हैं, कमिटमेंट की कमी आ रही है, लैक आ रही है, तो ऐसी कंडीशन में भी डिस्प्यूट्स अराइज हो ही जाते हैं। तो ये जो चार टाइप्स मैंने बताए हैं ये मेजर टाइप्स हैं। इसके अलावा बहुत सारे माइनर टाइप्स होते हैं जिनकी वजह से पति और पत्नी के बीच में कोई ना कोई तरह की खुटपुट, झगड़ा, तू तड़ाग हो ही जाती है। अब आते हैं मैट्रिमोनियल रेमेडीज़ के बारे में। रेमेडीज़ क्या-क्या दिए गए हिंदू विधि के अनुसार। तो हिंदू विधि के अनुसार सबसे पहली रेमेडी दी गई है section 9 of the Hindu marriage act, जिसको कहते हैं कंजुगल राइट्स का रेस्टिट्यूशन, जिसके बारे में हम अपना, इसके पहले वीडियो बना चुके हैं। दूसरे मैट्रिमोनियल रेमेडीज़ के अंतर्गत आते हैं judicialseparation का पॉइंट, जिसके बारे में ये वीडियो हमारा चल रहा है। और इसके नेक्स्ट जो आते हैं वो सेक्शन 11 के अंतर्गत और सेक्शन 12 के अंतर्गत वाइड और वाइडेबल मैरिज आते हैं, जिन पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो एडिटिंग प्रोसेस में है, लेकिन ये वीडियो मैं बनाना भूल गया था, इसकी वजह से वो अटके पड़े हैं। जब ये वीडियो, वीडियो अपलोड कर दूंगा उसके बाद वो वीडियो आएंगे। और सबसे लास्ट में मैट्रिमोनियल रेमेडीज़ के अंतर्गत आते हैं डाइवोर्स या तलाक, जिनको सेक्शन 13 में दिया गया है। तो ये थे मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स और उसके बाद ये सारे हैं मैट्रिमोनियल रेमेडीज़। अब आगे बढ़ते हैं और अब हम आते हैं बेयर एक्ट की लैंग्वेज पे, जो कि सेक्शन 10 में दिया गया है। तो बेयर एक्ट आप खुद से पढ़ लीजिएगा, मैं उसका पूरा आपको मतलब बता देता हूँ। जो प्रोविज़न सेक्शन 10 में दिया गया है उसके अंतर्गत ऐसा कहा गया है कि इस एक्ट के कमेंसमेंट में आने के पहले या बाद कभी भी ऐसा होता है कि जो कपल्स हैं, जो शादीशुदा लोग हैं, पति या पत्नी, उनके बीच में किसी तरह का अगर कोई ऐसी स्थिति आ जाती है, कोई ऐसी कंडीशन आ जाती है जिसकी वजह से लगता है कि इस व्यक्ति के साथ रहना अब मुश्किल हो रहा है, इसके साथ नहीं रहा जा सकता है, तो वो एक पिटीशन के द्वारा कोर्ट से ये अनुरोध कर सकते हैं, ये विनय कर सकते हैं, निवेदन कर सकते हैं कि भैया हमें इस व्यक्ति से कुछ दिन के लिए छुटकारा दे दो। और कोर्ट अपने जजमेंट के द्वारा, उनको अपने डिसीजन के द्वारा, अपने निर्णय के द्वारा उन दोनों को ही judicialseparation करते हुए इन दोनों को अलग-अलग रहने की अनुमति दे देता है। अब अलग-अलग रहने की अनुमति तो देता है, इसका मतलब ये नहीं कि हाँ यार आपका जो, जो मैरिज है वो डिसॉल्व हो गया। ये डिसॉल्व नहीं होता, बस ऐसा होता है कि इसमें एक जोड़े को दूसरे जोड़े के साथ ज़बरदस्ती साथ रहने पर विवश नहीं किया जाता, उनको इस मामले में पूरी तरह से स्वतंत्र कर दिया जाता है। लेकिन अब इसमें ऐसा भी नहीं होता कि हाँ यार कोर्ट ने जजमेंट दे दिया, कोर्ट ने निर्णय दे दिया, अब हम लोग अलग-अलग रह रहे हैं और कभी मूड हुआ कि यार ये हमने गलत किया, ये हमारी गलती थी, हम चाहते हैं कि फिर से हम लोग पति पत्नी की तरह एक छत के नीचे एक ही मकान में प्यार से, सौहार्द से, शांति के साथ रहें, तो यहाँ पे कोर्ट आपको इंटरफेयर करने नहीं आएगा, हस्तक्षेप करने नहीं आएगा। यहाँ पे जो पार्टी साथ में रहना चाहती है वो कोर्ट से फिर से विनय कर सकती है, निवेदन कर सकती है एक पिटीशन के द्वारा। उसमें सारे ही फैक्ट्स को वो लिखेंगे और कोर्ट को सेटिस्फाई करने के बाद अगर कोर्ट संतुष्ट हो जाता है तो ये अनुमति दे देता है कि आप दोनों फिर से एक पति पत्नी की तरह साथ-साथ रह सकते हैं। इसके पूर्व हम इस वीडियो में आगे बढ़े, एक बार बात कर लेते हैं कि इस judicialseparation का कोर क्या है, ये आइडिया आया कहाँ से, इसका बेस क्या है। तो इसका बेस एक <laughs> ब्रिटिश मैक्सिम है जिसको हम कहते हैं मेंसा एट थोरो। मेंसा एट थोरो जिसका मतलब ये हुआ, ये उस तरह की कंडीशन है, उस तरह का सेपरेशन है जहाँ पे, अ, जो मैरिज होती है वो डिसॉल्व नहीं होती, मैरिज ख़त्म नहीं होती, यहाँ पर डाइवोर्स भी नहीं होता, लेकिन पति पत्नी को अलग रहने की अनुमति दे दी जाती है। तो ऐसी कंडीशन को ये ब्रिटिश मैक्सिम मेंसा एट थोरो, अ, इस, अ, डॉक्ट्रिन के अंतर्गत इसको जाना जाता है। लेकिन judicialseparation की डिक्री प्राप्त करने से पूर्व इसमें कुछ तीन कंडीशंस बताई गई हैं जिनका फुलफिल होना, जिनका पूरा होना ज़रूरी हो जाता है। जिनमें सबसे पहली जो कंडीशन है वो ये है कि इसमें जो स्पाउसेस हैं, जो कपल्स हैं, जो भी, अ, जोड़े हैं, पति पत्नी हैं, उनकी शादी हिंदू विधि विवाह के अंतर्गत जो भी रिचुअल्स हैं, जो भी ट्रेडिशंस हैं, जो भी परंपराएँ, वो चीज़ें बताई गई कस्टम्स, उनको फॉलो करने के बाद ही होना चाहिए। यानी कि इसमें कोई भी जो अर्हताएँ बताई गई हैं उनका पालन किया जाना चाहिए, उनको ऐसा नहीं है कि हाँ उसमें कोई गड़बड़ी होनी चाहिए, गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत जो भी इसमें पति या पत्नी हैं, जो पार्टीज़ हैं, कपल्स हैं, वो जिस कोर्ट से इस डिक्री को प्राप्त करने के लिए अनुरोध किया जा रहा है, वहाँ पे इस पिटीशन को प्रस्तुत किया जा रहा है, उनके ज्यूरिसडिक्शन में आने चाहिए। और तीसरे पॉइंट के अंतर्गत इसमें यह बताया गया है कि जो भी जोड़े हैं, जो ऐसी डिक्री चाहते हैं, वो ऐसा नहीं कि हाँ शादी हुआ और उसके नेक्स्ट डे ही ये ऐसा judicialseparation के लिए उन्होंने पिटीशन दायर कर दिया कि हाँ भैया एक ही दिन में हमको पता चल गया इनके साथ रहना बड़ा ही मुश्किल है, हमें भैया अलग-अलग कर दो, ऐसा नहीं है।
इसमें तीसरी कंडीशन ये है कि अगर आपने इनके साथ शादी करी है उसके बाद आपको judicialseparation चाहिए तो आपको एक स्पेसिफाइड पीरियड तक एक वैवाहिक तरीके से, जैसा एक स्पाउस रहता है, जैसा एक कपल रहता है जिन संबंधों के साथ में, वैसे रहना एक पर्टिकुलर टाइम तक अत्यंत आवश्यक हो जाता है। और सबसे लास्ट में हम आते हैं उन ग्राउंड्स की तरफ जो कि सेक्शन, अ, 13 के क्लॉज 1 और क्लॉज 2 में दिए गए हैं, जिन ग्राउंड के बेस पे judicialseparation या न्यायिक अलगाव की डिक्री कोर्ट से प्राप्त की जा सकती है। ये ग्राउंड्स judicialseparation और डाइवोर्स दोनों के लिए ही सेम है, लेकिन इसमें अंतर ये है कि section 13 of Hindu Marriage Act के क्लॉज 1 में जो ग्राउंड्स दिए गए हैं वो पति और पत्नी दोनों को ही उपलब्ध हैं, लेकिन इसके क्लॉज 2 में जो भी बेस दिए गए, जो भी ग्राउंड्स दिए गए हैं, वो मात्र पत्नी को ही उपलब्ध हैं। इसमें ये ग्राउंड जो है वो पति को उपलब्ध एकदम से भी नहीं है। तो इसमें सबसे पहला जो ग्राउंड आता है वो एडल्ट्री का आता है। एडल्ट्री के बारे में ज़्यादा क्या बताऊं, आप सबको पता होगा कि एडल्ट्री का मतलब क्या होता है। नॉर्मली एडल्ट्री वो कंडीशन होती है जहाँ पे एक वैवाहिक व्यक्ति या वैवाहिक औरत जो है वो अपने विवाह के पश्चात, अपने पति या पत्नी के होने के पश्चात भी किसी अन्य थर्ड पर्सन से, अ, अपने संबंध, शारीरिक संबंध रखता है, तो ऐसी पूरी कंडीशन को एडल्ट्री कहा जाता है। तो इस एडल्ट्री के बेस पे भी judicialseparation की डिग्री ली जा सकती है। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत, दूसरे ग्राउंड के अंतर्गत आता है क्रुएल्टी। क्रुएल्टी के अंतर्गत आता है क्रुएल्टी, जिसको हिंदी में क्रूरता कहते हैं। ये क्रूरता किसी भी तरह की हो सकती है, ये मेंटल भी हो सकती है और फिजिकल भी हो सकती है। तो इस, अ, बेस पे भी, इस ग्राउंड पे भी पति या पत्नी जो भी जिनका इसमें नुकसान हो रहा है, जिनके साथ क्रुएल्टी की जा रही है, वो judicialseparation की डिग्री प्राप्त कर सकते हैं। तीसरे पॉइंट के अंतर्गत आता है डिजर्शन। डिजर्शन का मतलब होता है एक तरह से अभित्याग, मतलब उस व्यक्ति ने एकदम से अनाउंसमेंट कर दिया कि हाँ भैया अब हम इनके साथ नहीं रख सकते हैं, हम इनका पूरी तरह से त्याग कर रहे हैं, इनको हम एकदम से छोड़ रहे हैं। तो ये पॉइंट भी judicialseparation की डिग्री के लिए एक ग्राउंड की तरह काम करता है। लेकिन इसमें दो रिक्वायरमेंट्स हैं, दो अर्हताएं हैं जो बताई गई हैं, वो आवश्यक हैं, जिनमें पहला आता है उस व्यक्ति का स्टेटमेंट कि वो बाई स्टेटमेंट अपने कथन के द्वारा ये पूरी तरह से, अ, घोषणा कर चुका हो कि हाँ भैया मैंने ये इनका अभित्याग कर दिया, वॉलंटरली अपने स्वेच्छया इनका अभित्याग कर दिया है। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत उसका इंटेंशन भी त्याग का होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ इंटेंशन नहीं है, केवल मुँह ही मुँह से ऐसे बोल के त्याग कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। मतलब दोनों चीज़ें होनी चाहिए, स्टेटमेंट भी होना चाहिए और इंटेंशन भी होना ही चाहिए। चौथे पॉइंट के अंतर्गत आता है कन्वर्जन या एपोस्टेसी। कन्वर्जन का मतलब ये हुआ कि मान लीजिए, जो शादी हुई एक व्यक्ति की, वो हिंदू विधि विवाह के अंतर्गत हुआ और उसके बाद उस व्यक्ति ने कोई अन्य धर्म, मुस्लिम धर्म या क्रिश्चियन धर्म या कोई भी धर्म अपना लिया, तो इस बेस पर भी judicialseparation की डिग्री प्राप्त की जा सकती है कि हाँ भैया, आप जब व्यक्ति ही अपने धर्म का नहीं रह गया, रिचुअल्स को फॉलो कर नहीं सकते हम साथ में इनके, आ, उन जो धार्मिक करते हैं उनको कर नहीं सकते, सुबह शाम पूजा आरती कर नहीं सकते, ये तो हम पूजा आरती लेके बैठते हैं, ये कुछ और लेके बैठ जाते हैं, तो भाई इनके साथ तो रहना बहुत ही मुश्किल हो जा रहा है। और अगला पॉइंट आता है मेंटल डिसऑर्डर या फिर अनसाउंड माइंड, यानी कि अगर व्यक्ति ऐसा हुआ कि हाँ विवाहोपरांत ऐसा हो गया कि हाँ यार दिमागी हालत एकदम ख़राब हो गई, व्यक्ति अनसाउंड माइंड का हो गया, वो किसी भी कार्य के जो प्रकृति है, उनका नेचर है, किसी भी चीज़ का नेचर है, उसको समझने में मतलब असफल हो जाता है, वो समझ ही नहीं पाता, वो पागल हो गया है और पागलपन के दौरे वगैरह आते हैं। तो इस स्थिति में भैया जो लड़की अपना घर बार त्याग कर नई नवेली शादी करके कुछ उम्मीदों के साथ, कुछ सपने के साथ गई है और वहाँ पे वो व्यक्ति ऐसा करके पागल हो गया या फिर अनसाउंड माइंड हो गया, उसको दौरे पड़ रहे हैं, तो उसका तो सपना अपना टूट गया, तो उसके साथ भी रहना मुश्किल हो जाता है। तो इस ग्राउंड पे भी डिग्री प्राप्त किया जा सकता है। अगला पॉइंट इसमें लेप्रोसी का था कि अगर व्यक्ति को लेप्रोसी हो गया, किसी तरह का कोढ़ हो गया है, तो इस बेस पे भी डिग्री प्राप्त की जा सकती है। लेकिन इसमें एक अमेंडमेंट आया, बीच में एक अमेंडमेंट आया था, उसके बाद से इसको ग्राउंड हटा दिया, क्योंकि क्योंकि लेप्रेसी जो है ये एक अब ऐसी डिजीज़ हो गई जिसका इलाज संभव है, और जब इलाज संभव है तो भैया कुछ दिन इलाज कर लो, कुछ दिन कष्ट सह लो, अपना परिचय दो, सहन शक्ति का परिचय दो, दिखाओ कि अपने जोड़ेदार को, अपने कपल को, अपने स्पाउस को, अपने पार्टनर को आप कितना प्रेम करते हो, और उसके पश्चात शायद ही वैवाहिक जीवन और भी बेहतर हो जाता है। नेक्स्ट है वेनरल डिजीजेज, यानी कि वो बीमारियां जो कि काफ़ी गंभीर हैं, काफ़ी बड़ी हैं और जो कि कम्युनिकेबल हैं, जो कि टच से, स्पर्श से ट्रांसफ़र होती हैं या फिर किसी तरह एक मीडियम के थ्रू ट्रांसफ़र हो जाती हैं, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के शरीर में आराम से पहुंच जाती हैं। तो ऐसे डिजीज़ेस क्योंकि काफ़ी ख़तरनाक होते हैं, किसी व्यक्ति के साथ रहना काफ़ी रिस्की होता है, तो इस बेस पर भी जो है वो डिग्री प्राप्त की जा सकती है। सेकेंड लास्ट पॉइंट है रिनंसिएशन ऑफ द वर्ल्ड, यानी कि भैया मोह माया त्याग कर भैया हो गए साधु संत ऋषि, वो जा रहे हैं हिमालय पर तपस्या करने, कुटी बनाएंगे, वहीं पर रह के अकेले रहेंगे। तो अगर कोई व्यक्ति दुनिया का, संसार का अभित्याग कर देता है, छोड़ देता है, तो भाई जब दुनिया संसार त्याग दी तो घर परिवार भी उसी में आ जाएंगे, उनका भी त्याग हो गया। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि यार इसमें जो हिंदू विधि के अंतर्गत जो रिचुअल्स बताए गए, जैसे पिंडदान, अगर व्यक्ति अपना मोह माया त्याग कर साधु बन रहा है, ऋषि बन रहा है, मुनि बन रहा है या तपस्या पे जा रहा है, तो इसमें हिंदू जो शास्त्र कहते हैं, शास्त्र के अनुसार उस व्यक्ति का स्वयं से अपने ही हाथों से पिंडदान कराया जाता है। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने मोह माया को त्याग कर, दुनिया को त्याग कर आप हिमालय पर तपस्या करने जा रहे हैं, परिवार को छोड़कर, दुनिया को छोड़कर, तो भैया उसके पहले आपको पिंडदान करना ही पड़ जाएगा। अगर पिंडदान नहीं करेंगे तो ऐसा लगेगा कि हाँ भैया आप दिखाने के लिए, दिखावा मात्र कर रहे हैं, तो ये चीज़ आपका रिनंसिएशन ऑफ the world नहीं माना जाएगा। और सबसे लास्ट पॉइंट है प्रिज्यूम्ड डेथ या फिर सिविल डेथ। सिविल डेथ का मतलब ये हुआ कि मान लीजिए <clears throat> एक व्यक्ति है तो उसका परिवार, उसकी फैमिली, उसके फ्रेंड्स या उसके जानने वाले अगर उस व्यक्ति को सात सालों तक उसकी कोई खबर उनको नहीं मिलती जिनको मिलनी चाहिए, जिनके द्वारा इनको देखा जाता है, उनके परिवार, उनके फ्रेंड्स, उनकी फैमिली, उनके वो दोस्त जो आवारागर्दी साथ में करते थे, उनके द्वारा अगर सात साल तक किसी व्यक्ति का होना, उसका एग्जिस्टेंस में होना, उपस्थित होना, अस्तित्व में होना नहीं सुना जाता, तो ऐसा प्रिज्यूम किया जाता है कि वो व्यक्ति मर चुका है, इस दुनिया संसार में नहीं रह गया है। तो ऐसी कंडीशन में भी जिसको प्रिज्यूम डेथ मान लिया गया, सिविल डेथ मान लिया गया कि हाँ उस दुनिया में नहीं रह गया है, तो उसकी औरत का या पत्नी का या फिर उस औरत की पति का अकेले रहना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे पॉइंट पे भी judicialseparation की डिक्री आसानी से हासिल की जा सकती है। तो ये तो था सेक्शन 13 के क्लॉज 1 के अंतर्गत दिए गए ग्राउंड। इसके अलावा अब हम आते हैं सेक्शन 13 के ही क्लॉज 2 में, जो कि स्पेशली अवेलेबल है वाइफ को, पत्नी को। तो Hindu Marriage Act के सेक्शन 13 के सब क्लॉज 2 में जो ग्राउंड्स दिए गए हैं वो तीन हैं, जिनमें सबसे पहला ग्राउंड आता है बाइगैमी का, जिसको कहते हैं बहुविवाह, कि अगर कोई व्यक्ति बहुविवाह कर लेता है तो इस पॉइंट पे भी judicialseparation की डिक्री ली जा सकती है। दूसरे पॉइंट के अंतर्गत आता है रेप और सोडोमी का पॉइंट, यानी कि अगर कोई व्यक्ति रेप के केस का अपराधी है, आरोपी है, उसको जेल की सज़ा हो गई है, तो उस व्यक्ति के साथ जीवन निर्वाह करना, क्योंकि वो काफ़ी टाइम तक भाई जेल सात से लेकर चौदह साल या उम्र कैद या कभी-कभी फांसी भी हो जाती है, तो उसके साथ जीवन काटना, जीवन निर्वाह करना तो संभव नहीं रह जाता, एकदम से नहीं रह जाता। तो इस बेस पर भी पत्नी को अलगाव, न्यायिक अलगाव की व्यवस्था अवेलेबल कराई जाती है, उनको प्रोवाइड कराई जाती है। और सबसे लास्ट पॉइंट आता है ए ऑप्शन ऑफ प्यूबर्टी, यानी कि प्यूबर्टी के भी ऑप्शन पे एक औरत जो है वो judicialseparation की डिक्री कोर्ट से हासिल कर सकती है। तो ये था Hindu Marriage Act के सेक्शन 10 के अंतर्गत दिया गया judicialseparation का बहुत ही वृत्तांत विस्तृत विवरण।
तो I hope आपको ये सारा ही पॉइंट्स जो कि judicialseparation या न्यायिक अलगाव से रिलेटेड है ये समझ में आ गया होगा। अपने अगले वीडियो में हम Hindu Marriageact के सेक्शन 13 के अंतर्गत जो भी डाइवोर्स के बारे में जो भी पॉइंट्स हैं वो मैं उसके बारे में बात करने वाला हूँ। डाइवोर्स का वीडियो मैं लाऊं इसके पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि judicialseparation और डाइवोर्स दो अलग-अलग चीज़ें हैं। judicialseparation के अंतर्गत मैरिज का जो डिसोल्यूशन होता है वो नहीं होता, मैरिज एकदम से ख़त्म नहीं होती, इसे फिर से रिवोक किया जा सकता है। फिर से पति पत्नी judicialseparation होने के बावजूद साथ-साथ एक छत के नीचे रह सकते हैं, जबकि डाइवोर्स में ऐसा संभव नहीं है। और judicialseparation में क्या होता है कि सेपरेशन मिलने के बाद, डिग्री मिलने के बाद आ, जो पति या पत्नी कोई भी दूसरी शादी नहीं कर सकते, लेकिन डाइवोर्स के बाद व्यक्ति दूसरी शादी कर सकता है। और इसके बाद अगला वीडियो हमारा सेक्शन 11 और 12 पे जो कि वॉइड और वॉइडेबल मैरिज का है वो आएगा, और इसके बाद ये डाइवोर्स वाला वीडियो आएगा। तो इन सारे वीडियोस को प्राप्त करने के लिए, इनकी नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और भैया एक रिक्वेस्ट है, आपको बताना चाहूँगा, मैं कई बार यूट्यूब डैशबोर्ड पे जाता हूँ, एनालिटिक्स चेक करता हूँ, तो उसमें समझ में क्या आता है कि हाँ यार लोग आते हैं, वीडियो को देखते हैं, काफ़ी टाइम स्पेंड करते हैं, पूरा प्लेलिस्ट चेकआउट करते हैं, लेकिन वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। यहाँ पे केवल सब्सक्राइब करने वाले 6 या 7 ही परसेंट होते हैं, जबकि 93%, 93% लोग सब्सक्राइब किए बिना ही चले जाते हैं। तो भैया आप लोगों से निवेदन है कि अगर आप चैनल पे आ ही जाते हैं, वीडियो को देख ही लेते हैं और अच्छा खासा टाइम स्पेंड कर देते हैं, तो 10 सेकेंड टाइम और स्पेंड करिए और वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि एक सब्सक्राइब से शायद ही आपका कुछ नुकसान ना हो, लेकिन मेरा बहुत ही बड़ा फ़ायदा हो जाएगा। धन्यवाद।